So hello everyone, welcome to Chasmic English Academy. आज के लेसन में हम पढ़ने जा रहे हैं CAN और COULD के विषय में, और वीडियो जो है इंपॉर्टेंट होने वाला है आप लोगों के लिए। सो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए। So without further ado let's get started. Can and could are two modal verbs that are confuse with each other. So can और COULD modal verb है जो एक दूसरे में कंफ्यूज करवाता है हमें। जब भी हमें यूज़ करना है CAN और COULD, CAN का प्रयोग करें या COULD का प्रयोग करें, ये कंफ्यूजन हमें रहता है। तो इस विषय में आज हम बारीकी से इसको जान लेंगे। सबसे पहले यूजेस ऑफ CAN को देखेंगे और उसके बाद COULD को भी देखेंगे, तब जाके आप लोगों को इस विषय में थोड़ा क्लियरिटी आएंगे। तो CAN जो है Ability के रूप में भी हम यूज़ कर सकते हैं। हम पिछले वाले वीडियो में इसको discuss किए थे। Can is use to express ability और capacity, ठीक है। CAN, CAN जो है एक योग्यता को दिखलाने के लिए हम CAN का प्रयोग करते हैं। Example, I can speak English. यहाँ पर हम जान सकते हैं कि मेरे पास एक Ability है, मेरे पास एक योग्यता है मेरे English बोलने की। ये चीज़ को CAN जो है बता रहा है। Possibility में can is use to express possibility और पोटेंशियल। सो CAN जो है possibility को एक्सप्रेस करने के लिए भी हम यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर it can rain tomorrow, ठीक है, यहाँ पर बारिश होने का यहाँ पर possibility या संभावना को दिखला रहा है CAN. उसी तरीके से permission, can is use to ask for और गिव परमिशन, ठीक है। CAN से हम परमिशन, अनुमति लेना या देने के लिए भी हम CAN को यूज़ करते हैं। Can I go to bathroom, ठीक है, यहाँ पर क्या मैं बाथरूम जा सकता हूँ। तो CAN का ये है यूजेस। अब देखते हैं हम COULD के यूजेस। COULD हमें Ability in the past, ठीक है, Ability बताता है लेकिन पास्ट टेंस में, जो मेरी पास्ट में बीता हुआ समय में जो मेरे पास Ability था, इस चीज़ को एक्सप्रेस करने के लिए हम COULD का प्रयोग करते हैं। Could is use to express ability और capacity in the past. Example, I could speak English when I was a child. तो यहाँ पे COULD जो है हमें मेरी Ability के बारे में बता रहा है, जब मैं छोटा था या जब मैं बच्चा था तब उस समय में क्या बोल सकता था, English बोल सकता था। तो इस तरीके से जब भी हमें पास्ट में योग्यता को दिखलाना है, बताना है, तब हमें COULD का प्रयोग करना होता है। दूसरा है possibility और हाइपोथेटिकल सिचुएशन, ठीक है, ऐसी संभावना हो या तो कोई एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन जो एक अनरियल सिचुएशन हो, ठीक है, जो इमेजिनरी सिचुएशन हो। जैसे यहाँ पर I could be a doctor if I studied harder. तो यहाँ पर मैं एक डॉक्टर बन सकता था अगर मैं कठोर तरीके से पढ़ाई किया होता। तो यहाँ पर मैं डॉक्टर बना नहीं हूँ, मैं बन सकता था। It is just an imagination, ठीक है, मेरी इमेजिनेशन एक कल्पना है, इसी को हम हाइपोथेटिकल सिचुएशन बोलते हैं। इस तरीके का चीज़ों को एक्सप्रेस करने के लिए भी हम COULD का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है रिक्वेस्ट और सजेशन। किसी को सजेस्ट देना हो या किसी से रिक्वेस्ट करना हो तब हमें COULD का यूज़ करना होता है। COULD पोलाइटली आपको बातों को कहना हो है तो आपको COULD को यूज़ करना होता है। जैसे यहाँ पर could you pass me the salt, ठीक है, यहाँ पर पोलाइट तरीके से किसी को रिक्वेस्ट करना हो या किसी को सजेस्ट करना हो आप COULD का प्रयोग कर सकते हैं। क्या आप मुझे सॉल्ट पास कर सकते हैं, देखिए इस तरीके से हम COULD का प्रयोग करते हैं। की डिफरेंसेस, दोनों CAN और COULD में क्या क्या डिफरेंस रहता है इस चीज़ को भी देख लेंगे। Can is use for general ability while could is use for specific ability in the past, ठीक है। CAN जो है एक जनरल साधारण एक योग्यता को बताता है, जबकि COULD जो है specific ability in the past, कोई एक स्पेसिफिक योग्यता को क्या जो पास्ट में हुआ हो उसको बताते हैं। Can is use for possibility while could is used for hypothetical situation. Can हम एक संभावना को दिखलाने के लिए, एक्सप्रेस करने के लिए यूज़ करते हैं, जबकि यहाँ पे COULD जो है एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन को एक्सप्रेस करने के लिए हम यूज़ करते हैं। अंत में CAN और COULD दो modal verb with different uses and meanings, ठीक है। सो ये दोनों का complete different meaning and uses रहता है। Understanding the meaning and uses can help you express yourself more efficiently in English. इसका मीनिंग को और यूजेस को अगर हम जान लेते हैं तो हमें English में अपने आप को इफेक्टिवली एक्सप्रेस करने में मदद मिलते हैं। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ये वीडियो देख सकते हैं आप लोग।